हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा छठी की हिंदी इकाई दो पाठ चार सोना और लोहा। इसके लेखक है रामेश्वर दयाल दुबे। इनके बारे में पढ़ लेते हैं। इनका जन्म हुआ है 21 जून 1908, 1908 में, ठीक है, 1908 ऐसे लिखेंगे ये वाला। उत्तर प्रदेश, ये उ और ऐसे प्र लिखा रहता है ना, ऐसे उ और प्र, तो समझो उत्तर प्रदेश है। अगर उ की जगह पे म ऐसे है तो मध्य प्रदेश है। मृत्यु 24 जनवरी 2011। इनकी रचनाएं हैं अभिलाषा, चलो चले, डाल डाल के पंछी, माँ यह कौन, फूल और कांटा, ये सब इनकी रचनाएं हैं, मतलब इन्होंने लिखा है ये सारे बुक्स। आप प्रसिद्ध बाल साहित्यकार हैं। बाल साहित्यकार ने बच्चों के लिए इन्होंने बहुत सारी चीज़ें ऐसे लिखी हैं, अच्छी अच्छी कविताएं, अच्छी अच्छी कहानियाँ। इस जो हम पढ़ने वाले हैं इस कहानी में हम देखेंगे प्रस्तुत संवाद में क्या डायलॉग है, पूरा देखेंगे तो दो लोग बात कर रहे होंगे। कौन दो लोग? सोना, गोल्ड और लोहा, जो आयन, ठीक है। इंग्लिश में क्या कहते हैं गोल्ड, सोना को गोल्ड और लोहा को क्या कहते हैं आयन, है ना। तो इन दोनों की बातचीत दिखाई गई है यहाँ पे, किस तरीके से दोनों एक दूसरे से बातचीत करते हैं। हमें पता है मेटल्स बात नहीं करते, बट आपको तो पता है राइटर्स लिखते हैं ऐसी ऐसी चीज़ें कि मतलब कि वो यहाँ पे ये दिखाना चाहते हैं कि अगर आ, मतलब दोनों की उपयोगिता क्या है, दोनों किस तरीके से आ, अपने आप को बड़ा मान रहे हैं। तो यहाँ पे हमें पता है वो तो नॉन लिविंग थिंग है, वो तो बोल नहीं सकते, लेकिन फिर भी यहाँ पे लेखक ने ये बताने की कोशिश की है उन लोगों के मन में क्या चल रहा है और कैसे वो दोनों चीज़ें हमारे लिए उपयोगी हैं और कौन ज़्यादा यूज़फुल है हमारे लिए। तो इस संवाद में यानी इस डायलॉग में रूप रंग की अपेक्षा यानी सुंदरता की अपेक्षा सद्गुणों के अच्छे गुण, महत्व और उसकी कीमत पे महत्व पर जोर दिया गया, मतलब उसकी वैल्यू क्या है, उस चीज़ की वैल्यू क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या बोला गया, विभिन्न धातुओं के नाम और उनसे बनने वाली वस्तुएं लिखो। ये मैं आपको प्रश्न उत्तर जब मैं स्वाध्याय में के वीडियो में बनाऊंगी तो फिर मैं उसमें आपको बता दूंगी इसका आंसर, ठीक है। धातुओं के नाम जैसे क्या है, मेटल्स, कॉपर, एल्यूमिनियम, है ना, गोल्ड, आयरन, सिल्वर, वो सब मेटल्स हैं और उनसे बनने वाली वस्तुएं, ये सब मैं आपको क्वेश्चन आंसर में बता दूंगी, अलग से वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। चलो देखो ये यहाँ पे क्या सब दिख रहे हैं हमें, सोने चांदी के सब दिख रहे हैं। और सोने चांदी को बंद किस में करके रखते हैं, लोहे की तिजोरी में, लोहे की पेटी में, है ना। चलो पढ़ते हैं अभी, ताकि उसे कोई चुरा ना सके, क्योंकि लोहा मजबूत होता है। सोना बोलता है, मैं स्वर्ण यानी सोना, मैं स्वर्ण, मैं सोना, मेरी भी क्या शान है, है ना। मतलब कितना आलीशान हूँ मैं, कितना सुंदर हूँ मैं, मेरी भी क्या शान है, जिससे देखो मुझे चाहता है, मेरे गुण ही ऐसे हैं, गुण यानी मेरे में क्वालिटी ही ऐसी है, मेरे में अच्छाइयाँ ही इतनी हैं कि जिसे देखो हर कोई मुझे चाहता है, सोना सोना सोना, है ना।
लोहा बोलता है, नमस्ते, क्या कह रहे थे? मेरा रूप ही ऐसा है, मेरे गुण ही ऐसे हैं। अच्छा मतलब तो तुम क्या बोल रहे थे, बोल रहे हो कि मेरा गुण ऐसा है, मेरे रूप ऐसे हैं। सोना बोल रहा है, मैं क्या झूठ बोल रहा हूँ? मेरा चमकता पीला रंग देख, संसार में मैं सबसे सुंदर हूँ। क्या बोलता है? तो क्या मैं झूठ थोड़ी बोल रहा हूँ? मेरा चमकता चमचमाता हुआ पीला रंग तो देखो, मैं पता है सोना कैसा होता है, येलो येलो, पीला पीला। संसार में सबसे सुंदर मैं हूँ, ठीक है? हम देखते हैं कि लोग सोना को कितना चाहते हैं, गोल्ड को। लोहा बोलता है, सोने, पहले यह तो बता कि तू तिजोरी से बाहर क्यों आया? मतलब बोलता तिजोरी यानी जिसमें हम सोने चांदी को छिपा के रखते हैं, अच्छे से सिक्योर करके, मतलब वहाँ पे प्रोटेक्ट करके रखते हैं उसे लोहे की तिजोरी में, ताकि वो किसी, कोई भी उसे चुरा ना सके, कहीं वो गुम ना हो जाए। ओके? लाख बार कहा है कि तेरा बाहर खतरे से खाली नहीं, यानी कि बोल रहा है मैंने लाख बार, कितनी बार तुझे समझाया कि तेरा बाहर निकलना खतरे से खाली नहीं, मगर तू है कि मानता ही नहीं। तेरी रक्षा का भार मुझ पर है। मतलब कि देखो पेटी में ही रखता है ना, ये देखो मान लो कि ये क्या है, पेटी है या बॉक्स है, कुछ भी है, लोहे की पेटी, इसमें ही सोना चांदी लोग छुपा के रखते हैं अच्छे से। तो बोलता है कि तेरी रक्षा का यानी तुझे प्रोटेक्ट करने का भार काम जो दिया है वो मुझ पे ही है, यानी पेटी में ही रखते ना, लोहे की पेटी में, लोहे की तिजोरी में, लोहे के कबर्ड में। सोना बोलता है राजा की रक्षा उसके नौकर चाकर करते ही हैं। मतलब क्या बोल रहा है यहाँ पे सोना, देखो घमंड में बोल रहा है कि राजा की रक्षा उसके नौकर चाकर तो ही करते हैं। ओके, लोहा, अच्छा तू राजा और मैं नौकर, मतलब यहाँ पे सोना क्या बोल रहा है अपने आप को राजा, कि मैं राजा हूँ और मेरे नौकर चाकर रक्षा करने वाला कौन है, वो लोहा। ठीक है, तो लोहा बोलता है अच्छा तो तू राजा है और मैं नौकर हूँ, मेरे एक चांटे से तेरा रूप बदल जाएगा, चल भीतर। देखो लोहा जो होता है बहुत हार्ड होता है और सोना कैसा बहुत सॉफ्ट होता है, नरम होता है, तभी तो हम देखते हैं उससे कितने अलग अलग डिज़ाइन के हम बना लेते हैं। इतना पतला पतला डिज़ाइन क्या लोहे का बना सकते हैं? नहीं बना सकते, क्योंकि वो बहुत ही कठोर होता है और लोहे जो सोना होता है वो बहुत ही नरम होता है। तो अगर एक फटका लगेगा जोर का लोहे का तो सोन उसका रूप तो बदल ही जाएगा। तो यहाँ पे वही बोल रहा है मेरे एक चांटे से ना तेरा रूप बदल जाएगा, चल भीतर, यानी चल तिजोरी के भीतर। सोना बोलता है भले ही तुम मुझसे बड़े हो मगर मुझे डांटने का तुम्हें कोई अधिकार नहीं। यहाँ पे देखो सोना क्या बोल रहा है कि तुम मेरे बड़े भाई जैसे हो मगर मुझे डांटने का तुम्हें कोई हक नहीं है। अधिकार मतलब हक नहीं, तुम्हारा कोई राइट नहीं है मुझे डांटने का।
मेरे दस ग्राम का मूल्य पच्चीस हज़ार, तो तुम पच्चीस तीस रुपए में किलो के हो, यानी ग्राम ज़्यादा होता है कि किलो बच्चों? सिर्फ दस ग्राम की मूल्य मूल्य वो अपना पच्चीस हज़ार बता रहा है। अभी तो और ज़्यादा बढ़ गया ना दस ग्राम का, तो अभी आप पता करो देखो कितना हज़ार है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि दस ग्राम सोने का कीमत अभी क्या चल रहा है। अब मुझे ये कमेंट सेक्शन में बताना कि दस ग्राम गोल्ड का कीमत अभी क्या चल रहा है। तो बोलता है यही कि मेरे दस ग्राम का मूल्य तो पच्चीस हज़ार तक होगा और तुम्हारा, तुम तो पच्चीस तीस में एक किलो के आ जाओगे, मतलब इतनी कम प्राइस है तुम्हारी, इतना कम मूल्य है तुम्हारा। लोहा बोलता है रुपयों में किसी वस्तु का मूल्य लगाना व्यर्थ है, यानी बेकार है। तो रुपयों में किसी वस्तु को मत तौलो कि रुपए से किसी चीज़ को, हर चीज़ को, कि अगर तुम रुपए से सोचोगे किसी चीज़ की वैल्यू का पता लगा लो तो ये सब बेकार है। देखना यह चाहिए कि कौन कितना उपयोगी है, कौन कितना यूज़फुल है। सोने से पेट नहीं भरता, यानी कि गोल्ड से पेट नहीं भरता, मैं सबका हाथ बटाता हूँ। सोना, अरे लोहे से कैसे पेट भरता है? लोहा बोलता है मैं अगर ना रहूँ तो किससे बनेगा फावड़ा, कुदाल, खुरपी? मकान बनाना हो तो लोहा चाहिए। बिल्कुल सही है। देखो ये कुदाल, फावड़ा, खुरपी क्या है, देखो यहाँ पे मैं बताती हूँ। ये देखो यहाँ पे है कुदाल, ये जिससे खेत वगैरह खोदते हैं, है ना। ये सब देखो फावड़ा है, ये ये है कुदाल, ये है फावड़ा, और खुरपी भी बोला ना, खुरपी किधर है इसमें? ये देखो खुरपी इधर है, ये जो दिख रहा है ना ये खुरपी है, इसको बोलते हैं हंसिया। हंसिया से क्या करते हैं, देखो इधर भी है कुदाल, ये फावड़ा, ये देखो आरी है जिससे ये काटते हैं ना लकड़ी वगैरह, वो है। और ये क्या है, ये है कुल्हाड़ी, ये हथौड़ी, और ये सब लोहे का सामान। देखो कितनी सारी चीज़ें लोहे की बनी हुई है, सब लोहे की। यहाँ पे भी देखो ये खुरपी है, इससे क्या होता है, जो खेत में के घास वास निकालने के काम आता है। और इससे हंसिए से क्या काम होता है, हंसिए से क्या काम होता है, जब फसल पक जाती है तो इससे काटते हैं। ओके, तो यहाँ पे बोलता है कि मैं अगर ना रहूँ तो किससे बनेगा फावड़ा, कुदाल, खुरपी? सोने से थोड़ी बनेगा। और मकान बनाना हो तो लोहा चाहिए ही चाहिए। आपको पता है जब मकान बनता है तो उसमें रॉड डालते हैं और बहुत सारी चीज़ें लोहे का ही चीज़ें डालते हैं, ठीक है। ओके, युद्ध में लोहे के ही अस्त्र शस्त्र काम देते हैं। क्या बोलता है, युद्ध में लोहे के ही अस्त्र शस्त्र काम देते हैं। कोई बड़ा काम करना हो लोहे के बिना हो ही नहीं सकता। रोटियां भी लोहे के तवे पर ही सेंकी जाती है। क्या बोलता है, रोटियां भी, हमें तो पता ही है ये बात है ना। सभी कुछ, हर हर चीज़ लोहे से ही आजकल बन रहा है, ठीक है। मजबूत चीज़ें बनानी है तो लोहे का बनता है।
सोना बोलता है, अंगूठी, माला, बाली लोहे से नहीं बनते, उसके लिए मेरी ही तलाश होती है। मैं राजा महाराजाओं धनिकों का प्यारा हूँ, मैं ऊँची जगह रहता हूँ, नीचे नहीं उतरता। हम देखते हैं सोना कहाँ पे बनता है, जो सिंहासन है वो बनता है, मुकुट जो सर पे लगाते हैं राजा लोग वो सोने का बनता है, हार, अंगूठी, सोना, सब कुछ जो चैन वगैरह होता है वो सब का सब सोने पे बनता है। तो वो बोल रहा है मैं ऊँची जगह पे रहता हूँ, नीचे नहीं उतरता मैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे लोहा बोलता है तू राजाओं धनिकों का प्यारा है, मैं किसानों मजदूरों का प्यारा हूँ। मैंने आपको जितने इंस्ट्रूमेंट दिखाए अभी नीचे वो सब किसान ही यूज़ करते हैं ना, मजदूर ही यूज़ करते हैं। वही बड़ी बड़ी मशीनें हैं, बड़ी बड़ी मशीन हम देखते हैं जो लोहे के ही बन रहे हैं, और जितनी भी चीज़ें बन रही हैं, चाहे खिड़की बन रहा है, चाहे कुछ भी चीज़ें बन रही है, तो लोहे के मशीन की बन रहे हैं। जो नट बोल्ट हैं, जो लोहे की चीज़ें आती हैं, जो पंखे में लग रहा है, दरवाजे में लग रहा है, खिड़कियों में लग रहा है, कबर्ड में लग रहा है, ठीक है, हर एक चीज़ में लग रहा है, बेड बनाने में लग रहा है लोहा, घर बनाने में लग रहा है। तो वो सारी चीज़ें तो बड़ी बड़ी मशीन होती हैं लोहे की, उसमें ही बनती है ना जो भी चीज़ें आजकल बन रही हैं। जैसे कुछ भी फैक्ट्री है तो जो भी चीज़ें आप अपने घर पे यूज़ कर रहे हो उसकी जो मशीनें हैं वो तो लोहे की ही बनती है ना। तो बोलता है तो राजाओं धनिकों, धनिकों यानी जो धनी लोग हैं, अमीर लोग, रिच पर्सन, राजाओं का यानी किंग्स के तू तू प्यारा है। मैं किसानों मजदूरों का प्यारा हूँ, गरीबों की सेवा करने में मुझे सुख मिलता है। लोहा बोलता है कि गरीबों का हेल्प करके, उनकी सेवा करके मुझे बहुत ही आनंद मिलता है, सुख मिलता है, मतलब अच्छा लगता है। राजाओं के दिन लद गए, यानी राजाओं के दिन तो अब गए, अब कौन राजा है यहाँ पे, कोई राजा नहीं है ना, अब तो श्रमिकों के दिन है। श्रमिक यानी कि जो मेहनत करते हैं, हार्ड वर्क करते हैं, ठीक है, उनके दिन है, और उनके लिए तो मैं ही चाहिए, ठीक है। बड़ी बड़ी मशीन जो होती हैं फैक्ट्रीज वगैरह में, उसमें श्रमिक ही तो काम करते हैं, उनको क्या वो सोना चांदी पहन के थोड़ी काम करेंगे वहाँ पे। वो तो राजा महाराजा पहनते थे सोना चांदी, अभी कौन दिन भर सोना चांदी पहन के घूमता रहता है, ठीक है। अभी तो सब लोहे का जो बड़े बड़े फैक्ट्री वगैरह है उसमें बड़ी बड़ी मशीनें सब लोहे की ही होती हैं। सोना बोलता है मुझसे तो मेहनत नहीं होती, मैं तो आराम से रहता आया हूँ और रहना चाहूँगा, मतलब आराम से रहता आया हूँ और आराम से ही रहना चाहूँगा। लोहा बोलता है आराम हराम है, मतलब आराम करना हराम के जैसा है, मतलब बेकार है, मुफ्त में खाना खाने से कुछ मतलब नहीं है, हमें मेहनत करना चाहिए। श्रम में ही जीवन की सफलता है, श्रम यानी मेहनत में, हार्ड वर्क में जीवन की सफलता है, ठीक है। तुमने देखा है मैं कितना काम करता हूँ, मैं कल कारखानों यानी फैक्ट्रीज़ में, मिल में मैं दिन रात काम करता हूँ, ठीक है। जो मशीन होती है लोहे की, वो बोल रहा है मैं दिन भर काम करता हूँ, पूरा टाइम चलता रहता है वो मशीनें। जो काम करेंगे उन्हीं का सम्मान होगा, ठीक है, और जो काम करते हैं उन्हीं का सम्मान होगा।
सोना बोलता है तो मेरा अब क्या होगा दादा, मुझे घबराहट हो रही है। तो वो क्या बोलता है, मेरा क्या होगा दादा, मतलब बोलता है ना तुम मुझसे बड़े हो, तो यहाँ पे बोल रहा है दादा यानी भाई, मैं मुझे तो घबराहट हो रही है, मतलब मुझे तो टेंशन हो रही है अभी। लोहा बोलता है तू डाल डाल मैं पात पात, डर मत सोने। बोलता है तू डर मत, तू डाल डाल मतलब जहाँ पे तू जाएगा उसके पहले मुझे वहाँ रखा जाएगा। पहले सोने की पेटी लाई जाएगी ताकि उसमें तुझे रखने के लिए कोई जगह तो चाहिए, ठीक है। और तू तुझसे मैं एक कदम आगे ही हूँ, तो डाल डाल मैं पात पात, ये क्या है, कहावत है, ठीक है, कि बोलता है कि तू डाल डाल मतलब एक कदम आगे ही रहना उससे, किसी भी चीज़ से। तो बोलता है डर मत, मैं सदा तेरी रक्षा करता आया हूँ और आगे भी करूँगा, मगर अब तू घमंड करना छोड़ दे। सोने को घमंड हो गया था ना कि मैं बहुत सुंदर हूँ, मुझे मेरी बहुत कीमत है, ये सारी चीज़ें। तो बोलता है मैं हमेशा तेरी रक्षा, क्योंकि मैं पता है बड़े बड़े बॉक्स जो सोने जो सोने चांदी होते हैं वो बड़े बड़े लोहे की पेटियों में ही रखे जाते थे, लोहे के तिजोरी में ही रखे जाते हैं अभी भी। तो बोलता है तू घमंड करना यानी कि एटीट्यूड में मत रह, ये तू छोड़ दे, घमंड छोड़ दे, अपने ऊपर गर्व करना छोड़ दे, मैं हमेशा तेरी रक्षा करूँगा। सोना बोलता है छोड़ दूँगा भैया, मगर मेरी रक्षा करना, मतलब मेरी रक्षा करना यानी मुझे प्रोटेक्ट करना, मुझे बचा के रखना। लोहा बोलता है अच्छा अच्छा तू मेरा छोटा भाई है ना, चल भीतर चल, बिना पूछे बाहर मत आना। तो सोने को फिर से आगाह करता है, एडवाइस देता है कि तू मेरा छोटा भाई है ना, तो चल मेरी बात मान, तू अंदर चल, बाहर रहना तेरा खतरे से खाली। हम देखते हैं बच्चों कि लोग सोना चांदी के चक्कर में कितने मतलब कि चोरी होती है, डकैती हो जाती है, मर्डर हो जाता है, ठीक है, चेन स्नैचिंग होने लगती है, लूटपाट होती है कितना सोने के चक्कर में, ठीक है। तो हमें पता है ये सारी चीज़ें। कोई डाउट हो कमेंट सेक्शन पूछिए, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस करिए। बेल आइकन प्रेस करोगे तो थ्री ऑप्शन आएगा, पहला ऑप्शन रहता है ऑल का, ऑल पे क्लिक करना, ठीक है। जब भी नई वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और अपने फ्रेंड्स साथ भी शेयर कर दीजिए, उनको भी हेल्प मिल जाएगी। ओके।